दोस्तों, मेरे चैनल का नेम है TP&G Tally Prime and GST। मैं अपने इस चैनल पर Tally Prime सॉफ्टवेयर में वर्क करने से related videos serial wise upload कर रहा हूं, जिससे कि आप step by step Tally Prime software में कार्य करना सीख पाएं। इसके साथ ही साथ GST से रिलेटेड टॉपिक्स भी मैं अपने इस चैनल पर क्लियर करता हूं। तो यदि आप ये सब कुछ सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर इनसे रिलेटेड जो वीडियोस अपलोड हैं उनको देखकर आप सीख सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे GST के चक्रव्यूह के बारे में। आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा कि GST का चक्रव्यूह क्या है, कौन-कौन सी रिटर्न्स होती हैं, किन रिटर्न में हमको क्या जानकारी देनी होती है और जो हमारा टैक्स पेबल या लाइबिलिटी निकलती है वो किस तरह से निकलती है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। दोस्तों, GST के अंतर्गत सबसे पहले जो आपकी लाइबिलिटी बनती है वो बनती है आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी देने की, यानी आपने जो भी सेल की है उसकी जानकारी देने की सबसे पहले आपको लाइबिलिटी बनती है GST के अंतर्गत, और ये देनी होती है आपको जानकारी GSTR-1 returns के अंतर्गत, यानी सबसे पहले आपको GSTR-1 return file करनी होती है। अब ये जो GSTR-1 return है ये मंथली बेसिस पर भी फाइल की जाती है और क्वार्टरली बेसिस पर भी फाइल की जाती है। जो टैक्स पेयर मंथली बेसिस पर फाइल करते हैं वो हर मंथ की अपनी GSTR-1 return file करते हैं और उस मंथ में उन्होंने जो भी आउटवर्ड सप्लाईज की है उसकी जानकारी देते हैं। क्वार्टरली बेसिस पर जो फाइल करते हैं वो क्वार्टरली बेसिस पर जानकारी देते हैं अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की, है ना। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि GSTR-1 monthly और क्वार्टरली दोनों ही बेसिस पर फाइल की जाती है। अब मैं जो एग्जांपल ले रहा हूं उसमें मैं मान के चलता हूं कि मैं GST में मंथली फाइलर हूं और अपनी GSTR-1 return monthly basis पर फाइल करूंगा, है ना। एक मंथ ले लेते हैं और ये मंथ है जुलाई 2022, तो सारी बात मैं जुलाई 2022 से रिलेटेड ही करूंगा। अब जुलाई 2022 में हमने अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी देनी है GSTR-1 में, तो मैंने यहाँ पर लिख रखा है टैक्सेबल वैल्यू 5 लाख रुपए, CGST के हेड में 45,000 रुपए और SGST के हेड में भी मैंने 45,000 रुपए यहाँ पर लिख रखे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जुलाई 2022 में मैंने 5 लाख रुपए की प्रोडक्ट सेल की, यानी मैं ट्रेडर्स हूँ, प्रोडक्ट को परचेज करता हूँ और सेल करता हूँ। तो 5 लाख रुपए का जो मैंने प्रोडक्ट था जिसकी बेसिक वैल्यू 5 लाख रुपए थी, तो 5 लाख रुपए के मैंने प्रोडक्ट सेल किए और उन 5 लाख रुपए के प्रोडक्ट सेल करते समय मैंने अपने ग्राहक से 45,000 रुपए CGST के नाम पर और 45,000 रुपए SGST के नाम पर कलेक्ट किए। मतलब क्या है कि यदि आप GST में रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर हैं तो आप जो भी प्रोडक्ट सेल करेंगे, है ना, उस प्रोडक्ट पर जो भी GST टैक्स परसेंटेज है वो आप ग्राहक से कलेक्ट करेंगे और फिर गवर्नमेंट को पे करेंगे। ये हमारी लाइबिलिटी होती है GST के अंतर्गत, है ना। तो यहाँ पर जुलाई 2022 में हमारी लाइबिलिटी बन रही है कि हमने 5 लाख रुपए का प्रोडक्ट सेल किया और उस पर लाइबिलिटी हमारी बनी 45,000 रुपए CGST के हेड की और 45,000 रुपए एसजीएसटी, SGST के हेड की, क्योंकि इतना टैक्स मैंने कलेक्ट किया था ग्राहक से GST के नाम पर, है ना। तो GSTR-1 में दोस्तों हमको इस तरह से अपनी लाइबिलिटी की जानकारी देनी होती है। हालांकि ये लाइबिलिटी जो है इस तरह से कंसोलिडेट नहीं जाती है। जब हम अपनी GSTR-1 return file करने जाते हैं तो वहां पर टेबल्स होती हैं और उनके अंतर्गत हमको बाइफरगेट करना होता है अलग-अलग तरह की टैक्स को, अलग-अलग तरह की सप्लाई को, है ना, अलग-अलग तरह की आउटवर्ड सप्लाईज को, ठीक है। जैसे कि वहां पर बी टू बी टेबल होती है, तो बी टू बी टेबल में क्या होता है कि 5 लाख रुपए की जो हमने यहाँ पर प्रोडक्ट सेल की है ना, तो उसमें से हमने रजिस्टर्ड पार्टियों को कितना सेल किया, यानी हमने जिनको सेल किया वो GST में रजिस्टर्ड थे, वो कितना सेल किया हमने, तो वो हमको बी टू बी जो टेबल होती है बी टू बी सप्लाई की, उसके अंतर्गत जानकारी देनी होती है। इसके अलावा हम किसको सेल कर सकते हैं, अनरजिस्टर्ड को सेल कर सकते हैं। अनरजिस्टर्ड यानी छोटे छोटे दुकानदार हैं जो हमसे माल खरीदते हैं और आगे सेल करते हैं, लेकिन वो GST में रजिस्टर्ड नहीं है क्योंकि उनका टर्नओवर इतना नहीं है, है ना। तो इनको यदि हम सेल करेंगे या कंज्यूमर को सेल करते हैं, कंज्यूमर माने उपभोक्ता, अंतिम उपभोक्ता, यानी हमसे प्रोडक्ट लेकर गया वो और उसने उसको यूज किया और खत्म कर दिया, आगे सेल नहीं करेगा। तो हम कंज्यूमर और अनरजिस्टर्ड को जो सेल करते हैं उसकी सब, उसकी जानकारी हमको बी टू सी सप्लाई की जो टेबल होती है उसमें जानकारी देनी होती है। इसके अलावा अपने बायर के लिए हम कोई क्रेडिट और डेबिट नोट इशू करते हैं तो क्रेडिट और डेबिट नोट की टेबल होती है, उसमें हमको इसकी जानकारी देनी होती है ना। तो हमको बाइफरगेट करके अलग अलग जानकारी देनी होती है, लेकिन टोटल स्थिति इसी तरह से निकल कर आएगी, है ना। तो हम अपनी आउटवर्ड जुलाई 2022 में अपने आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी GSTR-1 में देने गए और उस आधार पर हमारी लाइबिलिटी कितनी बन गई, CGST की हेड में पैंतालीस हजार रुपए की और SGST की हेड में पैंतालीस हजार रुपए की, ठीक है ना। तो ये तो हो गया दोस्तों GSTR-1, यानी आपको अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी सबसे पहले देनी है और किस तरह से देनी है ये मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बाद दूसरा जो चक्र है GST के चक्र में, जो दूसरा पड़ाव है वो है GSTR-2A। अब ये GSTR-2A क्या है? GSTR-2A ये है दोस्तों कि हमने 5 लाख रुपए के प्रोडक्ट सेल तो किए, अब हमने परचेज भी तो की होगी और परचेज करने पर हम टैक्स पे करके आए तो उसकी भी हमको छूट मिलनी चाहिए, क्योंकि जब हम सेल कर रहे हैं और सेल करते समय हमने जो भी ग्राहक से टैक्स कलेक्ट किया वो तो हमारी लाइबिलिटी होगी, गवर्नमेंट को पे करना है, जो कि हमने GSTR-1 में बता दिया। लेकिन हम जब इस प्रोडक्ट को परचेज करके आए थे उस पर हम टैक्स पे करके आए थे, उसकी छूट भी मिलनी चाहिए, है ना। तो वो दोस्तों आपको जो छूट लेना है, है ना, उससे रिलेटेड है GSTR-2A। अब ये जो GSTR-2 है ये दोस्तों हमको फाइल नहीं करना होता है, ये अपने आप जनरेट होता है, ऑटो जनरेटेड होता है। कैसे होता है कि हमने मान लीजिए जुलाई 2022 में 5 लाख रुपए के प्रोडक्ट सेल किए और हमने ये प्रोडक्ट 4.5 लाख रुपए में परचेज भी किए थे। 4 हमारे सप्लायर थे, उन सप्लायर से हमने परचेज की, तो टोटल जो हमने परचेज की जुलाई 2022 में वो 4.5 लाख रुपए की मैंने परचेज की, है ना। उस पर हम चालीस हजार पांच सौ रुपए CGST के हेड में और चालीस हजार पांच सौ रुपए SGST के हेड के पे करके आए थे सप्लायर को, ठीक है ना। तो अब ये जो GSTR-2 है, आपने कितनी भी परचेज कर रखी हो, इससे GST को कोई मतलब नहीं है। मतलब ये है कि आपने जो परचेज की तो आपके जो सप्लायर हैं अपनी आउटवर्ड सप्लाईज में उसकी जानकारी दें। जैसे कि हमने क्या किया, अपने सप्लायर से परचेज की 4.5 लाख रुपए की, तो 4 सप्लायर थे। अब ये चारों सप्लायर क्या करेंगे, अपनी GSTR-1 file करेंगे, कब की, जुलाई 2022 की। और जब वो अपनी GSTR-1 file करेंगे तो उनकी आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी उनको देनी होगी उसमें। तो हमारी जो इनवर्ड सप्लाईज है, यानी हमारी जो परचेज है, वो हमारे सप्लायर के लिए सेल है। तो जिस तरह से हम अपने सेल की जानकारी GSTR-1 में दे रहे हैं, इसी तरह से हमारे सप्लायर क्या करेंगे, अपनी GSTR-1 return में अपनी सेल की जानकारी देंगे। और चूंकि हमने उनसे जो परचेज की है वो इनवॉइसेस भी अपलोड करेंगे GST पोर्टल पर जाकर।
अपनी रिटर्न के अंतर्गत। तो वो जो इनवॉइसेस अपलोड करेंगे, है ना, तो वो इनवॉइसेस उठ उठ कर आ जाएंगे आपकी GSTR-2A में। क्यों? क्योंकि वो जैसे ही आपका इनवॉइसेस यानी आपने परचेज किए उनके लिए सेल है, वो अपनी GSTR-1 में उस इनवॉइस को अपलोड करेंगे और वहां पर आपका GST IN भी डालेंगे, यानी goods and services tax identification number भी डालेंगे। उससे कम्युनिकेट होकर वो इनवॉइसेस उठकर आ जाएंगे आपकी GSTR-2A में। GST पोर्टल पर जब आप अपना, अपना GSTR-2A देखने जाएंगे तो वो इनवॉइसेस आपको रिफ्लेक्ट होने लगेंगे। अब हुआ क्या, हमारे चार सप्लायर थे, चारों सप्लायर को मिलाकर मैंने चार लाख पचास हजार रुपए की उनसे परचेज की थी और हमारे चारों के चारों सप्लायर ने उन इनवॉइसेस को अपनी GSTR-1 जो रिटर्न थी उसके अंतर्गत अपलोड कर दिया, तो वो हमारे GSTR-2A में रिफ्लेक्ट होने लगे। इससे कम्युनिकेट हो गया, यानी गवर्नमेंट को ये पता चल गया कि जो साढ़े चार लाख रुपए की हमने परचेज की है, हाँ वास्तव में वो आपने रियल परचेज की है। क्यों? क्योंकि आपके सप्लायर ने उस वो अपनी GSTR-1 में दिखा दिया है और वो इनवॉइसेस यहाँ पर उठकर आ गए, तो कम्युनिकेट हो गया। यानी हमारी पर, हमारी जो परचेज थी साढ़े चार लाख रुपए की और हमारे जो सप्लायर थे उन्होंने भी साढ़े चार लाख रुपए की ही अपनी आउटवर्ड सप्लाईज में जानकारी दे दी, तो ये रियल हो गया कि हाँ हमने साढ़े चार लाख रुपए की परचेज की है। अब ये साढ़े चार लाख रुपए की जो हमने परचेज की थी वो सारे के सारे इनवॉइसेस हमारे GSTR-2A में दिखने लगे और इस पर जो हम चालीस हजार पाँच सौ रुपए CGST के हेड के और चालीस हजार पाँच सौ रुपए SGST हेड के पे करके आए थे वो भी वहां पर शो होने लगे। इनवॉइस वाइज आपको जानकारी मिलेगी यहाँ, है ना, ये मैं कंसोलिडेटेड आपको बता रहा हूँ। वहां आपके सारे इनवॉइसेस दिखेंगे और उन इनवॉइसेस की टैक्सेबल वैल्यू क्या है वो भी दिखेगी और उन पर कितना कितना आप टैक्स पे करके आए वो भी आपको दिखेगा। तो कंसोलिडेट GSTR-2A जब हमने देखा जुलाई 2022 का, तो चार लाख पचास हजार रुपए की परचेज वहां पर शो हो रही थी, जितनी की मैंने की थी सारी की सारी शो हो रही है, और उस पर जो मैं टैक्स पे करके आया था CGST और SGST के हेड में वो मुझे यहाँ पर शो हो रहा है, क्योंकि सारी की सारी परचेज मैंने अपनी स्टेट के व्यापारियों से की थी। अगर मैं अपने स्टेट से बाहर के व्यापारियों से करता तो IGST के हेड में टैक्स पे टैक्स यहाँ पर शो होता जितना कि हम देकर आते, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने सिंपल एग्जांपल लेके चल रहा हूँ, ठीक है ना। तो अपनी स्टेट के व्यापारी से मैंने परचेज की और जो परचेज की वो सारी की सारी हमारे GSTR-2A में शो रही, सारे के सारे इनवॉइसेस शो रहे हैं और उन पर हम जो टैक्स पे करके आए थे वो भी शो रहा है ना। तो ये हो गया दोस्तों GSTR-2A। अब होता यह है दोस्तों कि जो चालीस हजार पाँच सौ रुपए हम पे करके आए CGST के हेड में और चालीस हजार पाँच सौ रुपए SGST के हेड में पे करके आए, इसकी हमको छूट लेनी होती है और छूट कहाँ मिलती है हमको GSTR-3B रिटर्न में, है ना। लेकिन इससे पहले एक पेज और है, GSTR-2A के बाद एक पेज और है GSTR-3B, सॉरी GSTR-2B, है ना। तो GSTR-2B भी हमको देखना होगा। अब यहाँ पर GSTR-2A में क्या हुआ कि हमारे जो भी सप्लायर थे उन्होंने बिल अपलोड कर दिए अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की जो रिटर्न थी उसमें, केवल अपलोड अपलोड कर दिया उन्होंने, उस रिटर्न को फाइल नहीं भी किया है तब भी वो इनवॉइसेस इसमें दिखने लगेंगे। उसके अलावा उन्होंने कभी भी फाइल कर दी हो, ड्यू डेट के पहले फाइल की हो, ड्यू डेट को फाइल की हो, ड्यू डेट के बाद फाइल की हो, सब के सब आपके GSTR-2A में रिफ्लेक्ट होने लगेंगे। लेकिन जब हम GSTR-3B रिटर्न में इस इनपुट टैक्स क्रेडिट को, ये जो हम GSTR-2A में हमारा जो CGST और SGST के हेड में जो अमाउंट दिख रहा है, है ना, तो ये दोस्तों हमारा कहलाता है इनपुट टैक्स क्रेडिट। इसके हम छूट लेंगे GSTR-3B में, है ना। लेकिन उससे पहले पेच ये है कि हम छूट उतनी ही ले पाएंगे जितनी कि हमारी GSTR-2B में दिख रही हो। अब GSTR-2B क्या है समझते हैं। इसके बाद तीसरा जो पेज है, है ना, तीसरा जो पड़ाव है GST में वो है GSTR-2B।
GSTR-2B क्या है उसको समझ लेते हैं। अब होता यह है कि हमारे जो भी सप्लायर, चार सप्लायर थे, चारों सप्लायर ने इनवॉइसेस अपलोड कर दिए। जैसे अपलोड किए हमारे यहाँ पर GSTR-2A में दिखने लगे और मान के चलते उन्होंने फाइल भी कर दी अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की जो रिटर्न थी उन्होंने उसको फाइल भी कर दिया। लेकिन यहाँ पर जब हम देख रहे हैं GSTR-2A में तो यहाँ पर चार लाख पचास हजार टैक्सेबल वैल्यू और CGST SGST के हेड में चालीस हजार पाँच सौ और चालीस हजार पाँच सौ हो रहा है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पर GSTR-2B में जब हम जुलाई 2022 की GSTR-2B देखने गए तो टैक्सेबल वैल्यू तीन लाख पचास हजार रुपये हो रही, यानी जो इनवॉइसेस थे उसकी टैक्सेबल वैल्यू तीन लाख पचास हजार हो रही है और जो हमारी इनपुट टैक्स क्रेडिट है यानी जो हम टैक्स पे करके आए वो इकतीस हजार पाँच सौ और इकतीस हजार पाँच सौ ही दिख रहा है। अब ये कैसे हो रहा है? यहाँ पर तो टू ए में देखा तो चालीस हजार पाँच सौ और चालीस हजार पाँच सौ रुपए सीजीएसटी और एसजीएसटी के हेड में सो रहे थे और चार लाख पचास हजार टैक्सेबल वैल्यू हो रही थी। अब हुआ ये दोस्तों कि हमारे चार सप्लायर थे, चार सप्लायर ने में से तीन सप्लायर ऐसे थे जिन्होंने क्या किया, अपनी आउटवर्ड सप्लाईज में हमें जो उन्होंने इनवॉइस दिए थे वो अपलोड कर दिए और उनकी जो आउटवर्ड सप्लाईज की रिटर्न थी उसको भी उन्होंने क्या किया, ड्यू डेट तक ही फाइल कर दिया। तो उस वजह से साढ़े तीन लाख रुपए यहां पर शो हो रही है टैक्सेबल वैल्यू और उस पर जो हम टैक्स पे करके आते हैं वही यहां पर शो हो रहा है। लेकिन हमारा चौथा जो सप्लायर था जिससे कि हमने एक लाख रुपए की परचेज की थी, अट्ठारह परसेंट का प्रोडक्ट था, तो एक लाख रुपए की जो परचेज हमने की थी तो नौ नौ हजार रुपए सीजीएसटी और एसजीएसटी की हेड की हमें उसको आईटीसी लेनी थी। लेकिन उसने क्या किया, उसने अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की जो जानकारी दी, उसकी जो रिटर्न फाइल की है ना, वो ड्यू डेट के बाद फाइल की, जिस वजह से क्या हुआ, ड्यू डेट के बाद फाइल करेंगे तो वो इनवॉइसेस आपके GSTR-2A में तो रिफ्लेक्ट होंगे, उनसे रिलेटेड आईटीसी GSTR-2A में तो रिफ्लेक्ट होगी, लेकिन GSTR-2B में वो नहीं आएंगे। और वही कारण रहा कि चौथा जो सप्लायर था जिससे कि हमने एक लाख रुपए की परचेज की थी उसने ड्यू डेट के बाद फाइल की, इस वजह से वो इनवॉइस जो था वो उठकर नहीं आया है ना, उसके जो इनवॉइसेस थे वो इसमें उठकर नहीं आए और टैक्सेबल वैल्यू यहाँ पर सिर्फ साढ़े तीन लाख रुपए आई है। और उस एक लाख रुपए पर हम जो नौ परसेंट सीजीएसटी नौ परसेंट एसजीएसटी पे करके आए थे, नौ नौ हजार रुपए, वो भी हमको यहाँ पर शो नहीं हो रहे। तो अब हम क्या करेंगे, जब हम GSTR-3B return file करने जाएंगे, हालांकि ये GSTR-2B भी है, ये ऑटो ड्राफ्टेड आईटीसी स्टेटमेंट है, अपने आप तैयार होता है, सिर्फ अंतर इतना है कि GSTR-2A से ही तैयार होता है। GSTR-2A से और GSTR-3B तक पहुंचते हुए अंतर ये पड़ जाता है कि GSTR-2A से वही इनवॉइसेस आपके यहाँ पर जाएंगे GSTR-2B में, जो कि आपके सप्लायर ने अपनी जो आउटवर्ड सप्लाईज की रिटर्न फाइल की है वो ड्यू डेट तक फाइल कर दी हो, है ना। तो हमारा चौथा सप्लायर था, उसने ड्यू डेट तक फाइल नहीं की थी, इसलिए उसके जो इनवॉइसेस थे वो हमारे GSTR-2B में उठकर नहीं आए जुलाई 2022 पीरियड में, और उनकी आईटीसी भी यहाँ पर नहीं दिख रही है। और हम उसको अपनी जुलाई 2022 की GSTR-3B return file करेंगे तो उसमें हम उसकी आईटीसी क्लेम नहीं कर पाएंगे, उसकी छूट नहीं ले पाएंगे। वो क्या होगा, अगले महीने की जब हम अगस्त महीने की, अगस्त पीरियड की जब हम अपनी GSTR-3B return file करने जाएंगे तब ले पाएंगे, क्योंकि वो ड्यू डेट के बाद उसने फाइल की है तो अगस्त महीने में जो GSTR-2B जनरेट होगी उसमें वो आपको दिखाई देंगे, ठीक है ना। और जो GSTR-2B जनरेट होती है वो आपकी GSTR-3B return file करने की जो डेट है उससे पहले जनरेट हो जाती है, यानी हर महीने की 14 तारीख को जनरेट होती है। और जब हम अपनी GSTR-1 रिटर्न फाइल करने जाते हैं, मंथली बेसिस पर फाइल करते हैं, तो 20 तारीख हमें 20 तारीख तक उसको फाइल करनी होती है, 20 तारीख उसकी ड्यू डेट रहती है ना। तो 14 तारीख को हम आकर जब देखें यहाँ पर, तो हमें जो यहाँ पर CGST और SGST में इकतीस हज़ार पाँच सौ, इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये अमाउंट दिख रहा है, उतना ही दोस्तों हम क्लेम कर पाएंगे ना। तो ये तीसरा पड़ाव हो गया GSTR-2B। अब इसके बाद हमारी लाइबिलिटी होती है GSTR-3B रिटर्न को फाइल करने की। रिटर्न हमको दो ही फाइल करनी है, GSTR-1 जिसमें कि आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी देनी है, GSTR-2A ऑटोमेटिक जनरेट होता है हमारे सप्लायर की रिटर्न के बेसिस पर, बेसिस के आधार पर, और GSTR-2B जो जनरेट होता है वो भी हमारे सप्लायर के रिटर्न के बेसिस पर ही अपने आप ऑटोमेटिक तैयार होता है। लेकिन GSTR-3B रिटर्न हमको फाइल करनी होती है, और GSTR-3B रिटर्न में हम क्या जानकारी देते हैं अब वो समझ लेते हैं दोस्तों, है ना। अब हमने क्या किया, आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी दे, दे दी जुलाई 2022 के पीरियड में, और जो लाइबिलिटी थी वो लाइबिलिटी अपनी बता दी। GSTR-2A भी देख लिया हमने, GSTR-2B भी देख लिया, और GSTR-2B में जितनी आईटीसी आ रही है हम उतनी ही क्लेम कर पाएंगे, GSTR-2A के आधार पर आईटीसी क्लेम नहीं कर पाएंगे, है ना। ऐसा करते हैं तो हम रूल जो है GST में आईटीसी क्लेम करने का उसको हम दोस्तों फॉलो नहीं करेंगे और उससे हम प्रॉब्लम में आ सकते हैं ना। अब मैं जुलाई 2022 की अपनी GSTR-3B रिटर्न फाइल करने जा रहा हूं। तो GSTR-3B में क्या होता है दोस्तों, आपको अपनी लाइबिलिटी बतानी होती है और इनपुट टैक्स क्रेडिट यानी परचेज करने पर जो आप टैक्स पे करके आए हैं वो भी यहाँ पर क्लेम करना होता है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर क्लेम करते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, GSTR-3B में लाइबिलिटी, लाइबिलिटी कितनी है, 5 लाख रुपए की। कहां से आई, GSTR-1 में जो हमने दी थी वही लाइबिलिटी हमको यहाँ पर बतानी है ना। तो GSTR-1 में हमने 5 लाख रुपए की अपनी लाइबिलिटी बताई थी, है ना, टैक्सेबल वैल्यू जो बताई थी वो 5 लाख रुपए की बताई थी। उस पर CGST और SGST की लाइबिलिटी पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार रुपए मैंने बताई थी। देखिए मैं यहाँ पर GSTR-1 भी आपको दिखा देता हूँ। GSTR-1 में देखिए 5 लाख रुपए हमने टैक्सेबल वैल्यू बताया था और पैंतालीस हजार रुपए CGST और पैंतालीस हजार रुपए SGST बताया था अपनी लाइबिलिटी के अंतर्गत। तो GSTR-3B में सेम टू सेम लाइबिलिटी हमको बतानी होती है, तो वो लाइबिलिटी मैंने यहाँ पर बता दी, ठीक है। इसके बाद हमको इसमें इनपुट टैक्स क्रेडिट भी क्लेम करनी होती है, यानी जो हम टैक्स पे करके आए वो भी दोस्तों हमको यहाँ पर क्लेम करना है। तो अब यहाँ पर हम आ जाते हैं नीचे, है ना। तो लाइबिलिटी मैंने यहाँ पर बता दी, अब इनपुट टैक्स क्रेडिट भी हम क्लेम करेंगे इसी GSTR-3B के अंतर्गत। अब जुलाई 2022 की जब हम अपनी GSTR-3B रिटर्न फाइल करने जा रहे हैं, लाइबिलिटी के कॉलम में मैंने अपनी लाइबिलिटी बता दी। इनपुट टैक्स क्रेडिट का हमको क्लेम करना है, तो कितनी क्लेम कर पाएंगे, जितनी की GSTR-2B में दिख रही है। GSTR-2B में जुलाई महीने की जब हम GSTR-2B देखने गए 14 तारीख या उसके बाद, तो वहां पर इकतीस हजार पाँच सौ रुपये CGST के हेड में सो रहे थे और इकतीस हजार पाँच सौ रुपये SGST के हेड में सो रहे थे। देखिए GSTR-2B में आपको फिर से दिखा देता हूँ, इकतीस पाँच सौ CGST और इकतीस पाँच सौ SGST। यहाँ पर हमको टैक्सेबल वैल्यू नहीं बतानी होती है जिसकी हम आईटीसी क्लेम करने जा रहे हैं, यानी जो परचेज के इनवॉइसेस उनकी टैक्सेबल वैल्यू नहीं बतानी होती, सिर्फ हमको जो टैक्स की आईटीसी लेनी है वो यहाँ पर डालना होता है।
तो इकतीस हजार पाँच सौ रुपये हमें सीजीएसटी के हेड में क्लेम करने हैं और इकतीस हजार पाँच सौ रुपये हमको एसजीएसटी के हेड में क्लेम करनी है, आईटीसी है ना, छूट लेनी है। अब यहाँ पर GSTR-3B में ये आपस में सेट ऑफ होते हैं। अब सेट ऑफ कैसे होंगे कि लाइबिलिटी यदि आपकी ज्यादा है, इनपुट टैक्स क्रेडिट कम है, तो लाइबिलिटी में से इनपुट टैक्स क्रेडिट कम माइनस हो जाएगी और उसके बाद जो आपकी लाइबिलिटी बचेगी वो आपको पे करनी होगी। जैसे हमारे केस में हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है कि देखिए हमारी जो लाइबिलिटी है सीजीएसटी के हेड में है पैंतालीस हजार रुपए की और सीजीएसटी के हेड में आईटीसी हमारी है इकतीस हजार पाँच सौ रुपए, यानी छूट हमको इकतीस हजार पाँच सौ की मिलनी है और लाइबिलिटी हमारी पैंतालीस हजार रुपए को पे करने की थी ना, तो पैंतालीस हजार रुपए लाइबिलिटी में से इनपुट टैक्स क्रेडिट इकतीस हजार पाँच सौ रुपए माइनस कर देंगे तो बचेंगे तेरह हजार पाँच सौ रुपए। तो सीजीएसटी के हेड में देखिए टैक्स पेबल यहाँ पर निकल कर आ गया सीजीएसटी के हेड में तेरह हजार पाँच सौ रुपए। इसी तरह से एसजीएसटी के हेड में हमारी लाइबिलिटी थी जुलाई 2022 के अंतर्गत पैंतालीस हजार रुपए की और जुलाई 2022 के अंतर्गत हमको इकतीस हजार पाँच सौ रुपए की एसजीएसटी के हेड में इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम करनी है, तो पैंतालीस हजार रुपए एसजीएसटी की लाइबिलिटी में से इकतीस हजार पाँच सौ रुपए एसजीएसटी के आईटीसी माइनस हो जाएगी और उसके बाद एसजीएसटी के हेड में भी अमाउंट आ जाएगा तेरह हजार पाँच सौ रुपए। तो इस स्थिति में क्या होगा, जुलाई 2022 के अंतर्गत हमको सीजीएसटी के हेड में तेरह हजार पाँच सौ रुपए पे करने होंगे और एसजीएसटी के हेड में तेरह हजार पाँच सौ रुपए पे करने होंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों आपकी लाइबिलिटी निकलती है। अब ये जरूरी नहीं है कि हर बार जब आप GSTR-3B return file करने जाएं तो आपको टैक्स पे ही करना पड़े, है ना, ऐसा भी नहीं है। ऐसा हो सकता है दोस्तों कि मान लीजिए हमारी लाइबिलिटी तो थी कितनी की, छियालीस हजार पाँच सौ रुपये सीजीएसटी हेड की और छियालीस, ओ, सॉरी, पैंतालीस हजार रुपये सीजीएसटी हेड में और पैंतालीस हजार रुपये एसजीएसटी के हेड में, ये हमारी लाइबिलिटी है। और हो सकता है हमने सात लाख रुपए की परचेज की होती और वो सात लाख रुपए यहाँ पर सो रहे होते, GSTR-2B में सात लाख रुपए सो रहे होते, अठारह परसेंट का माल था, तो ये तिरसठ हजार रुपए सीजीएसटी के हेड में हमारी आईटीसी हो जाती और तिरसठ हजार रुपए एसजीएसटी के हेड में आईटीसी हो जाती। तो जब हम जुलाई 2022 की उस स्थिति में यदि हम यहाँ पर आते अपनी GSTR-3B return file करने, तो यहाँ पर तिरसठ हजार रुपए हम इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम करते सीजीएसटी के हेड में और तिरसठ हजार इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम करते एसजीएसटी के हेड में। तो क्या होता कि उस स्थिति में हमारी लाइबिलिटी पैंतालीस हजार रुपए की रहती, लेकिन इनपुट टैक्स क्रेडिट हो जाती तिरसठ हजार रुपए की, तो सीजीएसटी के हेड में इनपुट टैक्स क्रेडिट ज्यादा होती। तो जब आपकी इनपुट टैक्स क्रेडिट ज्यादा हो, लाइबिलिटी कम हो, तो इस स्थिति में आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना है, है ना। जैसे कि स्थिति में आपको बता रहा हूं, हमारी यहाँ पर तिरसठ हजार रुपए की सीजीएसटी के हेड में इनपुट टैक्स क्रेडिट होती तो लाइबिलिटी होती पैंतालीस हजार रुपए, तो हमको कोई भी टैक्स पे नहीं करना होता। और होता ये कि तिरसठ हजार रुपए जो हमारी इनपुट टैक्स क्रेडिट है उसमें से पैंतालीस हजार रुपए हमारी लाइबिलिटी सीजीएसटी की माइनस हो जाती और अट्ठारह हजार रुपए हमारी इनपुट टैक्स क्रेडिट बच जाती और इतनी ही इनपुट टैक्स क्रेडिट हमारी बच जाती एसजीएसटी के हेड में। तो क्या होता, हमको कोई भी टैक्स पे नहीं करना होता जुलाई 2022 पीरियड की अपनी GSTR-3B return file करते समय। और जो अट्ठारह हजार रुपए सीजीएसटी हेड में और अट्ठारह हजार रुपए एसजीएसटी के हेड में सारी लाइबिलिटी खत्म होने के बाद जो बच गए हैं ना, वो दोस्तों क्या होता, कैरी फॉरवर्ड हो जाता आगे के मंथ के लिए। और ये हमारा जब हम GST, जब हम GST पोर्टल पर जाते हैं तो वहां पर इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में अट्ठारह हजार रुपए सीजीएसटी के हेड में शो होते और अट्ठारह हजार रुपए एसजीएसटी के हेड में हमको शो होते इस रिटर्न को फाइल करने के बाद।
अब जो अट्ठारह अट्ठारह हजार रुपए हमारी आईटीसी बच गई है, तो आगे के किसी मंथ में यदि हमको जरूरत पड़ती है तो हम उससे सेटअप कर सकते हैं अपनी लाइबिलिटी को, है ना। तो ये इस तरह से दोस्तों इसका फंडा है। तो दोस्तों मैं समझता हूं कि आपको GST का जो चक्रव्यूह है पूरी तरह से समझ में आ गया होगा कि आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी आपको कब देनी है, कैसे देनी है, है ना, और उसमें क्या जानकारी जाती है, किस तरह से आपकी लाइबिलिटी निकलती है, GSTR-2A क्या है, कैसे तैयार होता है और किस तरह से हम इसको समझेंगे, GSTR-2B क्या है और इसका क्या महत्व है, ये भी मैंने अभी बता दिया आपको। और GSTR-3B में आपको कौन सी जानकारी देनी होती है, किस तरह से आपकी लाइबिलिटी निकलती है और किस तरह से आपकी इनपुट टैक्स क्रेडिट यदि बच जाती है तो किस तरह से आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में जाती है और आगे उसको आगे के पीरियड की आप अपनी GSTR-3B return file करते समय उसको लाइबिलिटी से सेटअप कर सकते हैं, यानी उससे लाइबिलिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं समझता हूं आज का टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। धन्यवाद।